साथ ही अपने कमेंट्स की भी बौछार करें, मुझे प्रतीक्षा रहेगी। दोस्तों कहानी शुरू करते हैं एंड गेम पार्ट फोर की। और यह स्थिति किसी के लिए दुश्वार हो रही थी। रोबोफोर्स को बचाना होगा। ध्रुव की मदद के लिए कमांडर नताशा का बचना जरूरी है। मुझे कुछ करना होगा। रहस्यमय शख्सियत थी वह, जो एक तरफ नताशा को बचाकर ध्रुव की मदद करना चाहती थी तो दूसरी तरफ एक एक कतरा खून का चूस लेना चाहती थी। ब्लैक कैट, ब्लैक कैट, मुझे पास से घूरने वाले लोग पसंद नहीं। तुम्हें है? बिल्कुल नहीं। Thanks black cat. Mention not. अरे क्या हुआ तुम्हें? फिर पुरानी बीमारी का अटैक आ गया क्या? नहीं, खुद को पत्ती से छुपाए एक शैतान ने मेरा खून निकालने की कोशिश की, सारा खून। पर मेरी मैकेनाइज्ड दुम समय पर काम आ गई। खून तो मैंने वापस चढ़ा लिया, पर एक यूनिट खून तो फिर भी बर्बाद हो गया। उसी की कमजोरी है। ऑफ, मैंने इस काली बिल्ली को कम आंका था, पर यह तो काम में दुम अड़ाती है। जाकर देखना होगा। अगर इसका एक यूनिट या जरा सा भी खून निकल गया होगा तो मैं उसकी क्लोनिंग कर लूँगा। वैसे मूवर को भी आज़ाद करने का समय आ गया है। ट्विस्टी गायब है, अब पहले ट्विस्टी को ढूंढना है। पर तुम जैसी खतरनाक फुर्तीली और शैतान के कब्जे में आई कैसे? मुझे ध्रुव की माँ नजर आ गई थी, उसी पर नज़र रख रही थी मैं तभी, यानी वह यहीं पर है। दूसरी ओर ध्रुव ज्वालाओं से जूझ रहा था। अगर आग को ही आग लगा दी जाए तो ट्राई करने में क्या हर्ज है, पर यह होगा कैसे? इसे इसी के डीजल में भिगोकर। पर डीजल की अंडरग्राउंड नालियाँ हम ढूंढेंगे कैसे? देखो, जहाँ तेल की नालियाँ हैं वहाँ की घास सूखी है, पगडंडी जैसा रास्ता दिख रहा है। और ध्रुव के दिमाग ने अपना बेहतरीन काम करना शुरू कर दिया था। बस इसके पास आते ही इस पर ऐसा वार करना होगा कि यह सीधा उस नाली में घुस जाए और डीजल से तर हो जाए, और बाकी काम इसके द्वारा किए गए ब्लास्ट से सुलगती लकड़ियां कर देगी। हो गया काम। चंडिका की एक किक से लपटों से घिर गया था ज्वालाव। इस पर तो उल्टा नसर उल्टा असर नजर आ रहा है। हकीम जी ने मेरी खाल को ऐसा बना दिया है कि यह आग को जला सके, पर आग इसे कतई नहीं। तूने अपनी मौत खुद बुलाई है लड़के। बस एक बार तुझे गर्मा गर्म झप्पी दे दूं, फिर न क्रिया न कर्म, मौत कंफर्म। आओ इससे बचना चंडिका, जब तक इसके शरीर पर लिपटा डीजल जल ना जाए तब तक। मैं अग्निधार भी छोड़ता हूँ बच्चे। चंडिका, चंडिका बचो। बचोगे कैसे? मेरे अंडरग्राउंड सुरंगों का रहस्य जानकर खुद को सुरक्षित समझ रहे हो, पर ज्वाला वैसी हजारों मौतें दे सकता है।
ऑफ, यह तो पल भर भी चैन नहीं लेने देगा। इससे बचने का बस एक तरीका है, इसे रोकना। पर कैसे? पुराना आइडिया ही सही है, आँख से आँख को मारने वाला। इसके मुंह से निकलती हवा बाहर निकलने के बाद आँख पकड़ती है, यानी इसकी सांस से सोडियम या फास्फोरस निकलता है जो ऑक्सीजन के संपर्क में आते ही आँख पकड़ लेता है। इसकी बाहरी त्वचा तो अग्निरोधक है, पर यह देखना दिलचस्प होगा कि इसके आंतरिक अंग आग को कितना झेल पाते हैं। नहीं झेल पाते। भाई तो ठीक तो है ना, यह इतनी आसानी से दुनिया छोड़ने वालों में से नहीं है। हम भी नहीं। सैल्यूट कैप्टन, तुम्हें चुस्त दुरुस्त और एक्शन में वापस देखकर अच्छा लगा कैप्टन। हमें पता था तुम जरूर वापस आओगे कैप्टन। लेकिन तुम लोगों ने मुझे ढूंढा कैसे, वह भी इतनी जल्दी? तुम्हारी ट्रेनिंग, पक्षियों की मदद ली। जब उस रहस्यमय शख्स ने यहाँ का कम्युनिकेशन टावर ही तोड़ डाला। पीटर बताता चला गया और ध्रुव के माथे पर सोच की लकीरें गहराती चली गई। हुलिया तो उसी शख्स का है जो मेरे और वक्र के बीच में आ कूदा था। मैंने एक झलक देखी थी उसकी, पर यह मददगार है कौन और यह छुपकर मेरी मदद क्यों कर रहा है? तुम्हारी कथित माँ राधा भी यहीं पर है, हमने एक झलक देखी है उनकी। और अंकल जेकब का कोई सुराग नहीं? वे भी यहीं पर है क्या? अगर है तो कथित राधा उनका पता जानती होगी। हम जानते हैं उसका घर, चलें? इस खेल में सिर्फ हंटर्स और हम नहीं, और भी खिलाड़ी मौजूद हैं। हम हंटर्स के मुख्य अड्डे पर धावा बोलने से पहले डाटा एकत्रित करना होगा, हमें नई योजना बनानी पड़ेगी। एकदम सही कैप्टन, लेकिन उसके लिए तुम्हें भेष बदलना होगा, वरना पहचान लिए जाओगे। और भेष बदलकर कमांडो ध्रुव अपनी टीम के साथ चल पड़ता है। इधर वक्र, एक मोर्चा फतह हो गया था, पर इस फतह ने ढिंडोरा भी पीट दिया था। खबर बुरी है वक्रराज जी, लेकिन पक्की है। टेढ़ी टेकरी के प्रवेश वाले वॉच स्टेशन पर तैनात ज्वालाओं को बेहोश पाया गया है। देखने से तो यह एक दुर्घटना लगती है, पर आसपास तेल की टूटी नालियां और टूटे पत्थरों की नुकीले कीचें कोई हादसा घटने की कोशिश की आशंका पैदा कर रही है। उसके बेहोश होने का कोई कारण मिला? उसका मुंह अंदर से जला हुआ है, शायद उसको आग उगलने का कौशल उसी को उल्टा पड़ गया। यानी ज्वालाओं के घायल होने का कारण कोई भारी वस्तु नहीं है। ज्वालाओं जैसे हंटर की मौत, वह भी उसी के हथियार से। यानी ध्रुव यहाँ पर आ गया है। उसे प्लेन क्रैश के बारे में क्या पता चला? एम स्वयं गए हैं, क्योंकि प्लेन क्रैश के पहले दर्जनों पैराशूट पहने हथियारबंद कंकाल नीचे गिरते देखे गए थे और अभी तक वे वापस नहीं आए हैं। इधर एम, इतनी ही देर में भूल गई मुझे। अभी तो तुम्हें यह बताना बाकी है कि यहाँ का पता तुम्हें बताया किसने, कौन है वह मददगार? ओह, मैं जानती थी कि एम फॉर मक्खी को जब तक मारो नहीं तब तक वो चेहरे के आसपास ही भिनभिनाती रहेगी। इतनी बड़ी मक्खी? यह तो ब्लैक कैट है, इसका भी डोजियर है हमारे पास। पर नताशा के साथ जो लड़की थी वह कहाँ गई? कहीं ब्लैक कैट ही वह लड़की तो नहीं? खैर, तुमने मुझे इतना पॉपुलर बनाकर खुश कर दिया। चलो तुम्हें फ्री में एक राय देती हूँ। लड़ने के बीच में बोलो तो ध्यान भटकाने के लिए, पर अपना नहीं दूसरे का।
और एम धोखा खा गया। ओह, मैकेनाइज्ड हाईटेक पूछ। बधाई हो, तुम्हें कम से कम अपनी मौत का नाम तो पता है। एम का दम तेजी से घुट रहा था, गर्दन की हड्डियां कड़कड़ा रही थी। और एम और ब्लैक कैट में एक फ़र्क था, ब्लैक कैट एम के बारे में नहीं जानती थी। ओह, इतनी तेज स्पीड। ऊह, कमज़ोर ब्लैक कैट एम को सिर्फ छः सेकंड की टक्कर दे पाई, पर नताशा के लिए इतना समय बहुत था अपनी योजना पर काम कर लेने के लिए। ये माइक्रोलैंड माइन है, अब तुमने पैर उठाया तो चीथड़े उड़ जाएंगे तुम्हारे, अब तुम हिल नहीं सकते। सवाल, हंटर एम कितना तेज दौड़ सकता है? दो हज़ार तीन सौ पचास प्रति सेकंड स्पीड की गोली निकलने के साथ। एम का पैर ट्रिगर से उठ चुका था, माइक्रोलैंड माइन डेटोनेट हो चुकी थी। ब्लास्ट में सिर्फ ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकंड का समय बचा था। गोली नियत समय पर निशाने तक पहुंची और ब्लास्ट समय समय पर हुआ, पर अब ब्लास्ट का निशाना सिर्फ गोली थी और एक ज़बरदस्त विस्फोट। इधर एम का तगड़ा वार नताशा को। लगातार अपने शरीर पर बरसते वारों को नताशा सिर्फ महसूस कर सकती थी, देख पाना उसकी आंखों के वश में नहीं था। वैसे भी उनके आगे अंधेरा छा रहा था और जब अंधेरा छटा तो दृश्य ही बदल चुका था। तेरा शरीर तेरे ही पैराशूट की डोरी द्वारा पेड़ से लटका है, एक दूसरी डोरी का फंदा तेरी गर्दन पर कसा हुआ है। बस तेरे शरीर को थामने वाली डोरी को मैंने घिस कर कमज़ोर कर दिया है। पाँच मिनट में यह टूट जाएगी और तू गर्दन से लटक जाएगी। बचना है तो बता कि तुझे यहाँ का पता किसने दिया? तुमने। तुम जैकब को लेकर यहाँ पर आए और किंग जैकब का पीछा करते करते ब्लैक कैट को यहाँ तक ले आया। ब्लैक कैट मुझे यहाँ ले आई। किंग? यह किंग कौन है? और यह कहानी सही नहीं हो सकती। पहाड़ी के अंदर से घुसने का रास्ता सिर्फ चंद लोग जानते हैं, उनमें से गद्दार कौन है यह तो अब ब्लैक कैट ही बताएगी। अरे यहाँ तो ब्लैक कैट नहीं है, उसकी इतनी ज... उसका इतना जल्दी होश में आना असंभव है। कोई और भी है यहाँ पर जो उसे ले गया है। पता कौन है वह? डोरी लगभग टूट चुकी है। अपने पैरों को जितना दिमाग भी दौड़ा लिया कर, मैं तो यहाँ बंदी हूँ, मुझे क्या पता। तभी अचानक, ओह, टाइम अप हो गया। सॉरी कमांडर, लेकिन हंटर से जो टकराता है उसकी सांसों की डोरी कट जाती है। किसने की तुझे बचाने की हिम्मत? ओह, तो तू है ब्लैक कैट रिटर्न्स। पर तूने दूर से डोर काटी कैसे? स्टार ब्लेड से। ध्रुव? ओह, साक्षात Super Commandodhruv, वह भी चलता फिरता। ध्रुव, तुम ना आते तो सचमुच मेरी जान चली जाती। वैसे good to see you handsome. Kumar वक, वक्र तो तुम्हें मौत के द्वार तक पहुंचा कर आए थे, अब तुम खुद चलकर मौत के द्वार तक आ गए हो। अपनी किस्मत का कुछ तो लिहाज रखते। अपने दो बाजुओं पर भरोसा करने वाले अपनी किस्मत खुद लिख लेते हैं। दाहिने हाथ से किस्मत लिखता हूँ मैं अपनी, और अपने बाएं हाथ से मैं अपने दुश्मनों की किस्मत बिगाड़ता हूँ। हाँ, फास्ट है तू। मैं मक्खी की तरह अपनी आंखों को आंखों के कंपाउंड लेंस की मदद से स्पीड को स्लो मोशन में देख सकता हूँ, पर तेरी स्पीड उस स्लो मोशन से भी सामान्य से भी काफ़ी तेज़ थी। एम इम्प्रेस हुआ। तुम्हारे बारे में जो सुना था कम सुना था, मज़ा आएगा तुम्हारी जान निकालने में स्लो मोशन में।
दरअसल एम सिर्फ स्लो मोशन में देखता नहीं है, फास्ट फॉरवर्ड में मूव भी करता है। चलो अब मुझे छूकर दिखाओ। और यह है एम का चैलेंज ध्रुव को। पूरी कोशिश कर, अपनी सारी युद्ध कुशलता लगा ले आज। तब तक मैं वहाँ हूँ ही नहीं, पर ऐसे भी हो सकता है कि जब तक तेरा वार मुझ तक पहुँचे तब तक मैं वहाँ हूँ ही नहीं, और उसके बाद तू अगला वार करने की हालत में ही ना रहे। एम की गति को कम कर पाने का रास्ता ध्रुव को सूझ नहीं रहा था। कहीं ऐसे तूफान उठ रहे थे तो कहीं शांति थी, तूफान से पहले की शांति। आ, आ, कौन है वहाँ? मठेश है क्या? कौन हो तुम? प्रहरियों से बचकर यहाँ तक कैसे? माँ, हे भग, हे भगवान, यह तो ट्विस्टी, तू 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 यहाँ कैसे आई? अजी सुनते हो, जल्दी इधर आओ। अब क्या हो गया? एक तो उधर वक्र हल्ला मचाए हुए है और इस पर तुम। यह यह कौन है? कैसे आई? मैं मैं ट्विस्टी, तुम्हारी बेटी, जिसे मैंने तुम लोगों के कारण, पाप कर्मों के कारण हमेशा तुमसे और खुद से दूर रखा। तुम्हारे पापों की सज़ा इसने घर से दूर रहकर भुगती। मे, मेरी बेटी, पर यह एकाएक यहाँ कैसे आ गई? अभी अभी रोबो फोर्स ने कमांडर नताशा के नेतृत्व में यहाँ बोलने की हमला बोलने की कोशिश की है। कहीं यह भी उसी के साथ तो नहीं आई? तुम्हारी बेटी बरसों बाद घर आई है और तुम अभी भी वही फोर्स, गोली, बंदूक सोच रहे हो। हटो, मेरी बेटी थकी है, मैं इसे कमरे में ले जा रही हूँ। तुम्हें जब फुर्सत मिले आ जाना। शिव शिव। चल बेटी, तुझसे अकेले में आराम से बात करूँगी। मैं तुमसे मिलने नहीं आई बेटा, क्योंकि क्योंकि मैं तुझे न तेरे परिवार के बारे में बताना चाहती थी और न तुझे यहाँ लाना चाहती थी। पर यहाँ का पता तुझे मिला कैसे? कैसे आई तू यहाँ पर? और डडवाल ने मुझे कुछ बताया क्यों नहीं? डडवाल मर चुके हैं और मैं यहाँ पर कुछ ढूंढते हुए नहीं आई। मैं तो ध्रुव को हंटर से बचाने के लिए निकली थी। उसके लिए मैंने रोबो आर्मी की मदद ली, उन्हें विश्वास में लिया और उनके संसाधनों को हंटर्स से टकराव की तरफ मोड़ दिया। इसी चक्कर में रोबो आर्मी कमांडर नताशा के साथ यहाँ तक आ पहुँची। पर तू हंटर्स के बारे में जानती ही क्या है? और ध्रुव को बचाने से तेरा क्या मतलब? उसका तुझसे क्या मतलब? और उसके लिए तूने रोबो आर्मी जैसी संगत पाल ली क्यों? क्योंकि आप जब बहुत पहले एक बार मुझसे मिलने आई थी तो मेरे बुखार में आपने ही बोला था।